बागेश्वर कोतवाली के आवासीय परिसर को अन्यत्र शिफ्ट किया जा सकता है। सोमवार को गोमती नदी में आई बाढ़ के बाद कोतवाली के आवासीय परिसर में पानी भर गया था। khatre ke jadh में आए इस परिसर को तत्काल खाली करवा दिया गया था। पुलिस प्रशासन ने कार्मिकों के रहने की वैकल्पिक व्यवस्था तो कर दी है, लेकिन खतरे की जद में आए इस परिसर को अन्यत्र शिफ्ट करने की कवायद भी तेज हो गई है। पुलिस अधीक्षक प्रीति प्रियदर्शनी ने बताया कि परिसर को शिफ्ट करने पर विचार किया जा रहा है, जिसका प्रस्ताव शासन को भेजा जाएगा। यदि ऐसा होता है तो पुलिस कर्मियों को इस खतरे से हमेशा के लिए निजात मिल सकती है।
कल की, कल रात की तेज़ बारिश में गोमती नदी में काफ़ी ज़्यादा उफान आया था, जिसकी वजह से हमारी कोतवाली के जो आवासीय परिसर हैं, फैमिली क्वार्टर्स हैं, उनमें नीचे ग्राउंड फ्लोर में काफ़ी ज़्यादा पानी आ गया था, जिसकी वजह से थोड़ा डैमेज भी हुआ है, वहाँ पे काफ़ी सिल्ट भी डिपॉजिट हो गया है। लकीली वहाँ से जितनी जो फैमिलीज़ थे, जो भी लोग रह रहे थे, उनको टाइमली इवैक्यूएट कर लिया गया था एसडीआरएफ की मदद से और कोतवाली पुलिस की मदद से। अभी वो सभी लोग सेफ़ हैं। फॉर the timing उनको हम लोग हमारे पुलिस लाइन में जो क्वार्टर्स हैं वह वो सेफ़ हैं, वहाँ पे उनको शिफ्ट किया गया है। अभी ग्राउंड फ्लोर में कोई नहीं रह रहा है। एंड इसके लिए हमने चूँकि ये बारिश की वजह से ये जो हानि हुई है, इसको हमने आपदा में भी नोट कराया गया है, जिसके संबंध में फिर जो ज़िला प्रशासन है वहाँ से भी एक टीम आई थी, उसका निरीक्षण करके गई और बहुत जल्दी उसकी क्षतिपूर्ति भी हो जाएगी। इसके साथ ही साथ चूँकि वो काफ़ी खतरनाक एरिया में बना हुआ है, तो इसके लिए ऑल्टरनेटिव भी हम लोग विचार कर रहे हैं आगे क्या किया जाना चाहिए। लाइन में हमारे पास में कुछ आवास अभी इस वक्त खाली पड़े हुए हैं, तो अभी हमारी कोशिश यही है कि जो भी अगर कहीं ऐसे चांस भी है कि पानी आ सकता है तो उन लोगों को उन क्वार्टर्स में शिफ्ट करने की कोशिश की जाएगी। बाकी आने जाने की समस्या अगर है भी तो बहुत कुछ कम दिन की है और इसके लिए हम लोग कुछ वैकल्पिक व्यवस्था जो है ईजाद कर लेंगे, ताकि क्योंकि जो हमारी फोर्स की जो जान है वो सर्वोपरि है और आने जाने का जो समय है उसको हम किसी तरीके से कम कर लिया जाएगा।
CCN न्यूज़ के लिए कैमरामैन मनोज टंगड़िया के साथ सुरेश पांडे की रिपोर्ट।